6-8 महिने पहले लोगसभा चुनाव में 50 प्रतिक्षत वोट पिला था बीजेपी को 14 में से 11 सीटे में ली थी देखिए आप दोनों चुनाव को कंपरेजन मत कीजिए उसका कारण यह है कि लोगसभा चुनाव के विशे अलग होता है विदान सवाच चुनाव के विशे लगों राज के विशे लड़ा जाता है उसका हम कह सकते हैं कि राष्ट्रे मुद्व का जो है वो कॉंप्लिमेंटिंग एफेक्ट होता है तो मुझे यसा लगता है कि दोनों का कंपरेजन नहीं किया जाना चाहिए ऐसा मेरा मानना है कि कि दावे की जो हवा है उस तरी उराई ने निकाल दी थी जो आपकी ही पाइटी के थे और मंत्री थे लगातार पांट साल मंत्री रहे और संग के जमाने से जुड़े रहे उन पर कोई दाग नहीं है लालू यादों से लेकर करके मधुकड़ों तक को जेल बेजवाने वाल और क्या आदिवासियों की नाराजगी अलगला कानून और पॉल्सी को लेकर आपको लगता है वो भी गुड़ गवर्नेंस के नाम पर एक जटका साबित हो रहे हैं निश्य पूप से आदिवासियों खासकर सीन्पीटी और सीन्टी और स्पीटी एक्ट में बदलाओगी को कि भाजपा जो है उद्योगपतियों और व्यापारियों के पक्ष में काम कर रही है इसकी वजह से भी आदिवासियों में नाराजगी थी इसको समझने में वहां का स्थानी नेतर तो नाकाम रहा दूसरी बात अभी जैसे शिवम जी कह रहे थे कि लोग सभा कुछ की मुद्य उटाएं प्रदानमंतरी थे रखसरी के मंत्री धार ग्र्यमंतर दीवार्तधि यृजव फ्रम व्लिया उप लामो के बाद वनहोंने नाम ले रही हैं उन्होंने कंडियेट्स का नाम नेना बंद कर दिया, उन्होंने सीधे कहा कि कमल मतलब मोधी और मोधी मतलब कमल, तो कुल मिला के चुनाओ तो वे रास्टी मुद्धों पर याब लड़े वहाँ पर.